Welcome दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल ITI Tuition में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करने वाले हैं नवोदय विद्यालय समिति इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर के मॉडल पेपर की। तो यह मॉडल पेपर जो है दूसरा मॉडल पेपर है। इससे पहले जो है हमने एक और मॉडल पेपर बनाया हुआ है। अगर आप सभी देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, जाकर देख सकते हैं। साथ ही साथ इलेक्ट्रीशियन कम प्लम्बर का जो है प्रीवियस पेपर का भी लिंक जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, जाकर आप सभी सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर जो है इस बार जो पेपर आने वाला है ये मिक्स पेपर आने वाला है। तो इसमें जो है इलेक्ट्रीशियन और प्लम्बर के जो है दोनों क्वेश्चन आने वाले हैं। तो आप सभी इस वीडियो को जो है कंप्लीट ज़रूर देखिएगा। मैंने जो है मिक्स क्वेश्चन यहाँ पर लिया हुआ है। तो यहाँ पर देखिए पहला क्वेश्चन है, कौन सा परीक्षण एक नए भूमिगत सीवर पाइप के लिए जो है उपयुक्त है? ऑप्शन है धुआं परीक्षण, जल परीक्षण, छोटा परीक्षण या एयर परीक्षण। तो भूमिगत सीवर पाइप के लिए जो है कौन सा परीक्षण किया जाता है? तो करेक्ट आंसर इसका है जल परीक्षण यहाँ पर किया जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन देखिए, दूसरा क्वेश्चन है, गर्म बेंडिंग विधि द्वारा पाइप को बेंडिंग से पहले जो है सूखी रेत क्यों भरी जाती है? ट्यूब को टूटने से रोकने के लिए, ट्यूब को लंबाई बढ़ने से रोकने के लिए, रंग परिवर्तन से बचने के लिए या गठन से बचने के लिए। तो इसका यूज जो है किसके लिए किया जाता है? ट्यूब को टूटने से रोकने के लिए किया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। तीसरा क्वेश्चन देखिए पूछा गया है, पंप और जल स्रोत स्तर के बीच ऊर्ध्वाधर दूरी क्या होती है? Delivery head, suction head, prime head या फ्रिक्शन हेड। तो इसे जो है इसकी दूरी जो है क्या होती है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है, इसे जो है सक्शन हेड कहा जाता है। बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा पूछा गया है, कौन सी पंप जो है संपीड़ित हवा द्वारा संचालित होती है? यहाँ पर ऑप्शन है रेसिप्रोकेटिंग पंप, रेसिप्रोकेटिंग पंप। यहाँ पर देखिए ऑप्शन जो है डब, रोटरी पंप होना चाहिए। यहाँ पर जो है हिंदी टाइपिंग मिस्टेक हो गया है, रोटरी पंप होना चाहिए। Air lift pump, booster pump. तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा का जो राइट आंसर है ये है air lift pump. Option number यहाँ पर थर्ड ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर है, यहाँ पर पांचवा नंबर का, बड़े व्यास के बड़े व्यास के कंक्रीट और एस्बेस्टस सीमेंट पाइप को जोड़ने के लिए किस प्रकार के जॉइंट का उपयोग किया जाता है? यहाँ पर ऑप्शन है flange joint, screw with joint, collar joint या लिड क्रॉलिंग क्रॉकलिंग जॉइंट। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है कॉलर जॉइंट का यूज करते हैं। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छठा पूछा गया है, स्वास्थ्य के दृष्टि से कई देशों में जो है किस पाइप पर जो है प्रतिबंध है? तो स्वास्थ्य की दृष्टि से जो है कई सारे पाइपों पर जो है प्रतिबंध लगा दिया गया है। तो किन पाइपों पर जो है प्रतिबंध लगा है? स्टील की पाइप पर, एस्बेस्टस सीमेंट की पाइप पर, कास्ट आयरन की पाइप पर या गैल्वनाइज्ड आयरन की पाइप पर। तो यहाँ पर जो है किस पाइप पर करेक्ट यहाँ पर प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए सातवां नंबर का है, बेंच वाइस की बॉडी बनाने के लिए सामग्री क्या है? तो बेंच वाइस की बॉडी जो है ये किस सामग्री से बनाई जाती है? ऑप्शन है मीडियम कार्बन स्टील से, हाई कार्बन स्टील से, हाई स्पीड स्टील से या कास्ट आयरन से। तो करेक्ट आंसर है इसकी बॉडी जो होती है बेंच वाइस की, ये जो है कास्ट आयरन की बनाई जाती है। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर आठवां पूछा गया है, अंक, अंकन उद्देश्य के लिए उपयोग किए जाने वाले हथौड़े का वजन कितना होता है? अंकन उद्देश्य के लिए जो है कितने वजन का हथौड़ा जो है उपयोग किया जाता है? 200 ग्राम, 250 ग्राम, 300 ग्राम या 125 ग्राम। तो यहाँ पर जो है 250 ग्राम के हथौड़े का यूज किया जाता है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौवां है, जो एसिड जो एसिड टाका में स्टेन स्टेनलेस स्टील के लिए एक प्रवाह के रूप में प्रयोग किया जाता है उसका नाम क्या है? Phosphoric acid, sulphuric acid, nitric acid या हाइड्रोक्लोरिक एसिड। तो यहाँ पर जो है किसका यूज करते हैं? फास्फो फास्फोरिक एसिड का यूज करते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर दसवां पूछा गया है, भराव धातु किस प्रकार का प्रवाह है जबकि गैस वेल्डिंग की आवश्यकता नहीं होती है? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन है मध्यम निकल पीतल, कॉपर भराव राड, उच्च सिलिकॉन कच्चा लोहा या हल्के स्टील प्रकार के एफ एस I. तो यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा गया है, कौन सा मीटर पानी का रंग रंग को मापने के लिए प्रयोग किया जाता है? ऑप्शन है टिंटोमीटर, थर्मामीटर, मोनोमीटर या हाइड्रोमीटर। तो हाइड्रोमीटर से घनत्व नापा जाता है। तो यहाँ पर जो है पानी के रंग को मापने के लिए जो है टिंटोमीटर का यूज किया जाता है। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए पूछा गया है, कौन सी प्रक्रिया जल शोधन उपचार में प्रसार के सिद्धांत पर काम करती है? ऑप्शन है जियोलाइट प्रक्रिया, लाइम सोडा प्रक्रिया, रिवर्स ऑस्मोसिस प्रक्रिया या डिमिनरलाइजेशन प्रक्रिया। तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नंबर कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा? ऑप्शन नंबर थर्ड, यानी कि रिवर्स ऑस्मोसिस प्रक्रिया का यूज जो है जल शोधन उपचार में किया जाता है। तो ये सिद्धांत पर काम करता है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह पूछा गया है, वॉश बेसिन बेसिन में अपशिष्ट पाइप का व्यास जो है क्या होता है? चालीस मिमी, बत्तीस एम एम, पचास एम एम या फिर बासठ एम एम। तो वॉश बेसिन में जो पाइप का जो व्यास होता है, अपशिष्ट पाइप का व्यास होता है, ये बत्तीस एम एम होता है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, किसी यंत्र की सुग्राहिता की इकाई क्या होती है? किसी यंत्र की सुग्राहिता की इकाई क्या होती है? ओम बटे वोल्ट, वोल्ट बटे ओम, एम्पियर बटे सेकंड या वोल्ट एम्पियर। तो यहाँ पर देखिए किसी यंत्र की सुग्राहिता की इकाई जो है ओम बटे वोल्ट होती है। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पानी के नल का न्यूनतम आकार क्या है? पानी के नल का जो है न्यूनतम आकार क्या होता है? दस एम एम, पंद्रह एम एम, पच्चीस एम एम या तीस एम एम। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, पंद्रह एम एम होता है। यहाँ पर बी ऑप्शन इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा केबल को यांत्रिक क्षति से बचाता है? केबल के यांत्रिक क्षति को जो है कौन बचाता है? ऑप्शन है कोर, बीडिंग, आर्मरिंग या सीथ। सीथ यहाँ पर होगा, सीथ। तो यहाँ पर जो है करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी ऑप्शन करेक्ट आंसर है।
अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर सत्रह पूछा गया है, लैप वाइंडिंग में दो समांतर पथों की संख्या हमेशा होती है। लैप वाइंडिंग में समांतर पथों की संख्या हमेशा कैसी होती है? दो होती है। ध्रुवों की संख्या से आधी होती है, ध्रुवों की संख्या के बराबर होती है या ध्रुवों की संख्या से दोगुनी होती है। तो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर थर्ड, यहाँ पर जो है ध्रुवों की संख्या के बराबर होती है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पूछा गया है, कुंडलन यानी कि वाइंडिंग प्रतिरोध की वजह से होने वाली हानियों को क्या कहते हैं? लौह हानियाँ, ताम्र हानियाँ, यानी कि अगला ऑप्शन है भंवर हानियाँ या शैथिल्य हानियाँ यानी कि हिस्टेरिसिस लॉस। तो प्रतिरोध की वजह से होने वाली हानियों को क्या कहते हैं? तो इसे जो है कॉपर लॉसेस कहते हैं। ऑप्शन नंबर सेकंड यानी कि बी ऑप्शन करेक्ट आंसर इसका है। अगला क्वेश्चन है, थ्री पॉइंट स्टार्टर का इस्तेमाल किया जाता है। थ्री पॉइंट स्टार्टर का इस्तेमाल जो है किसमें किया जाता है? सीरीज मोटर में, शंट मोटर में, सीरीज और कंपाउंड मोटर दोनों में, या शंट एवं कंपाउंड मोटर में। तो इसका यूज जो है थ्री पॉइंट स्टार्टर मोट स्टार्टर का यूज जो है शंट एवं कंपाउंड मोटर दोनों में किया जाता है। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर है बीस नंबर का है। बीस नंबर का है, एसी तरंग के रूप में एसी तरंग के रूप गुणक यानी कि फॉर्म फैक्टर को डैश के अनुपात के रूप में परिभाषित किया जाता है। आरएमएस और आरएमएस मान और तात्क्षणिक मान, शिखर मान और तात्क्षणिक मान, शिखर मान और औसत मान, या आरएमएस मान और औसत मान। तो फॉर्म फैक्टर को जो है आरएमएस मान और औसत मान के रूप में जो है परिभाषित किया जाता है। ऑप्शन डी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, एस सी आर में होते हैं दो पी एन जंक्शन, तीन पी एन जंक्शन या एक पी एन जंक्शन या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर एस सी आर में जो है कितने पी एन जंक्शन होते हैं? तो यहाँ पर जो है तीन पी एन जंक्शन होते हैं। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन पूछा गया है, खराद मशीनों में आमतौर पर डैश मोटर का इस्तेमाल किया जाता है। तो खराद मशीनों में जो है किस मोटर का इस्तेमाल किया जाता है? तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है बाईस का, यहाँ पर खराद मशीनों में जो है डीसी शंट मोटर का यूज करते हैं। ऑप्शन ए यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, ट्रांसफार्मर की अधिकतम दक्षता के लिए क्या होना चाहिए? ताम्र हानियाँ शून्य होनी चाहिए, ताम्र हानियाँ लौह हानियाँ से अधिक होनी चाहिए, या ताम्र हानियाँ लौह हानियाँ से कम होनी चाहिए, या फिर ताम्र हानियाँ लौह हानियाँ के बराबर होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखिए करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ताम्र हानियाँ जो है लौह हानियाँ के बराबर होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पोर्टेबल ड्रिल ड्रिल में निम्नलिखित में से किस मोटर का उपयोग किया जाता है? पोर्टेबल ड्रिल मशीन में जो है किस मोटर का यूज करते हैं? ऑप्शन है universal motor, capacitor run motor, repulsion motor या फिर हिस्टेरिसिस मोटर। तो ड्रिल में जो है कौन सी मोटर का यूज करते हैं? यूनिवर्सल मोटर का यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर ए यहाँ पर करेक्ट आंसर है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा घटक जो है डीसी मशीन में मौजूद है लेकिन एसी मशीन में नहीं होता है? दस्ता या सॉफ्ट, स्टेटर, कम्यूटेटर या वाइंडिंग। तो करेक्ट आंसर इस क्वेश्चन का है option number C, commutator. Option C यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। छब्बीस नंबर क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत जो है केवीएल पर आधारित है? ऊर्जा संरक्षण का सिद्धांत, आवेश का संरक्षण का सिद्धांत, द्रव्यमान का संरक्षण का सिद्धांत या संवेग का। तो करेक्ट आंसर है ऊर्जा का संरक्षण सिद्धांत जो है केवीएल पर आधारित होता है। अगला क्वेश्चन देखिए सत्ताईस नंबर का है, प्रतिबाधा और प्रतिरोध का अनुपात जो है क्या होता है? प्रतिबाधा और प्रतिरोध का अनुपात क्या होता है? फॉर्म फैक्टर, पावर फैक्टर, शक्ति या आयाम। तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, पावर फैक्टर होता है। अगला क्वेश्चन अट्ठाईस नंबर का है, सीआरओ का उपयोग जो है किस सीमा तक की आवृत्तियों को मापने के लिए किया जाता है? तो यहाँ पर ऑप्शन है one giga hertz, one mega hertz, बीस किलो हर्ट्ज या बीस हर्ट्ज। तो करेक्ट आंसर है सीआरओ का यूज जो है वन गीगा हर्ट्ज की फ्रिक्वेंसी को मापने के लिए किया जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पर है उनतीस, डीसी मोटर में बैक ईएमएफ या पश्च विद्युत वाहक बल की अवधारणा जो है किस नियम पर आधारित होती है? फैराडे के नियम पर, लेंज के नियम पर, किरचॉफ के धारा नियम पर या फिर ओम के नियम पर। तो करेक्ट आंसर है ये लेंज के नियम पर आधारित होती है। ऑप्शन बी यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीस है, निम्नलिखित में से कौन एक धारा नियंत्रित उपकरण है? J E F A T, I G B T, B J T या मॉसफेट। तो करेक्ट आंसर इसका है ऑप्शन नंबर सी, B J T. ये जो एक हो जो होती है ये धारा नियंत्रित उपकरण होती है। ऑप्शन सी यहाँ पर करेक्ट आंसर है।
तो अगला क्वेश्चन आप सभी जो है कमेंट करके बताइएगा, घरेलू वायरिंग एवं छोटी इकाइयों के लिए सुरक्षा उपाय के रूप में निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है? एसीबी का, एमसीसीबी का, एमसीबी का या ओसीबी का? तो इसका उत्तर जो है कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। और यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन हो चुके हैं और थर्टी क्वेश्चन जो है नेक्स्ट पार्ट में जो है अपलोड किया जाएगा। तो आप सभी वेट करिएगा, दोपहर तक जो है इसका वीडियो आप सभी के सामने जो है उपलब्ध हो जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching this video.